अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे चैप्टर नंबर फाइव का Motion_of_Artificial_Satellites। देखिए सैटेलाइट जब रिवॉल्व करती हैं अराउंड the earth, उनको भी सेंट्रीपिटल फोर्स की ज़रूरत होती है, क्योंकि आप जानते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स के बगैर सर्कुलर मोशन पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पर जो सैटेलाइट्स होगी उनको सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो gravitational force between earth and satellite वो प्रोवाइड करेगी। तो gravitational force from the earth exerted on the satellite वो वेट ऑफ the satellite होता है। तो सैटेलाइट का वेट ही जो है वो उसका सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा, तो जिससे वो सर्कुलर पाथ में जो है ना एक, एक फिक्स वेलोसिटी के साथ जो है वो रिवॉल्व कर सकेगी। तो हम वो अब वेलोसिटी फाइंड करेंगे, तो Orbital_velocity कहेंगे उसको। तो सबसे पहले सेंट्रीपिटल फोर्स का मैंने बताया। सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो देखें M V square over R होती है। तो यहाँ पर we not और are not मतलब Orbital_velocity और ऑर्बिट। ये फोर्स कौन प्रोवाइड करेगा? Gravitational force between earth and the ready earth and the satellite, जो कि वेट होगा, और वेट होता है एम जी। तो और हाइट, हाइट पे है तो एम जी एच आ जाएगा। एम जी एच, इसको कंपेयर करें दोनों फोर्सेस को, तो M V naught square over R naught square. तो यहाँ से देखिए एम कैंसिल हो जाएगा, इसका मतलब सैटेलाइट का मास मैटर नहीं करता। तो जी एच बराबर आ गया V naught square over R. ठीक है जी। तो अब नेक्स्ट we notes इसको सेपरेट कीजिए, जी एच इंटू आर आ जाएगा, फिर स्क्वायर रूट लीजिए, लेफ्ट साइड पे स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा स्क्वायर से, यहाँ स्क्वायर रूट आ जाएगा। ठीक है जी। फिर आप बताएं जो हमारा ऑर्बिट है वो from centre of the earth measure किया जाता है, यानी यहाँ से मेजर करना शुरू करते हैं। ये तो रेडियस हो गया, ये फर्दर हाइट हो गई, तो जो आर है वो असल में radius of earth plus height के बराबर होता है। यहाँ पुट कर दें बेशक, तो we not बराबर आ जाएगा जी एच एट that height और उसके बाद आर प्लस एच आ जाएगा। नेक्स्ट फिर अब अगर हम बात करते हैं कि जितनी हाइट पे जाना है सैटेलाइट को लॉन्च करना है, वो यहाँ पुट करें, वहाँ उस हाइट पे जी की वैल्यू मालूम करें, मल्टीप्लाई कर दें इन दोनों को, फिर आप we not gain कर लेंगे। फिर उस वेलोसिटी के साथ उस ऑर्बिट में सैटेलाइट को जब थ्रो करेंगे तो वो इन्फिनाइट टाइम के लिए वहाँ पर वो रिवॉल्व करती रहेगी। लेकिन अगर हम बात करें near the surface of the earth, surface of earth, अगर बिल्कुल अर्थ के पास आ जाएंगे, यहाँ रिवॉल्व करवाएंगे सैटेलाइट को, फिर तो जो आर प्लस एच है वो तो आर के बराबर ही हो जाएगा और जी एच जो है वो जी के बराबर हो जाएगा। तो फिर जो फार्मूला वो रिड्यूस होगा जी इंटू आर। जी की वैल्यू अर्थ के लिए आपको पता है ten metre per second square आप यूज़ करते हैं, और आर की वैल्यू जो है वो अर्थ के लिए six point four into ten to power six metre है। ये दोनों वैल्यूज़ लगाएं, आपको Orbital_velocity मिल जाएगी near the surface of the earth के लिए। जी की वैल्यू टेन आ गई, आर की value six point four into ten power six आ गया। तो ये सॉल्व करें, इसका आंसर आएगा आपके पास एट थाउजेंड मीटर पर सेकेंड। अब इस थाउजेंड को आप किलो में ले जाएं तो ये आ जाएगा eight kilometre per second. Ten power three की जगह आप किलो लगा दें। इसको अगर किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करते हैं, यानी आप थर्टी सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, थाउजेंड से तो आप ऑलरेडी एडजस्ट कर दिए तो वो बन जाएगा twenty nine thousand kilometre per hour. इतनी स्पीड से वो रिवॉल्व करेगी तो ही वो near the surface of the earth जो है वो एक ऑर्बिट में रिवॉल्व कर पाएगी, अदरवाइज़ उसको जो है वो फॉल कर जाएगी ज़मीन के ऊपर। तो इस तरह आप किसी भी हाइट पे Orbital_velocity फाइंड कर सकते हैं और सैटेलाइट को वहाँ पर उस ऑर्बिट में जो है ना वो लॉन्च कर सकते हैं। ये चैप्टर खत्म हुआ आपका, और फिर नेक्स्ट हम एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और फिर न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। अगर कोई बात ना समझ आए तो पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।